Hello friends, welcome to Manzil. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी uk को लेकर big updates. As you all know कि मैं आपको हर बारी हर कंट्री को लेकर कुछ ना कुछ अपडेट देती रहती हूँ, बट यहाँ पे uk की अगर मैं बात करूँ तो अगर आपने uk जाना है तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। As we are talking January intake के बाद जो uk का जो नेक्स्ट इनटेक है वो है मई इंटेक, एंड मई इंटेक जो है ओपन हो चुका है। एज I already said कि जब सितंबर इंटेक ओपन हुआ था या स्कॉलरशिप स्कीम्स इतनी हुई थी, मैंने बहुत स्टूडेंट्स को यहाँ पे पर्सनली रेकमेंड किया था कि अगर आपने uk जाना है बट आपके फाइनेंशियल कंडीशंस जो हैं इतनी अच्छी स्ट्रॉन्ग नहीं हैं, बट फिर भी आप अपनी फ़ाइल लगा लीजिए, क्योंकि आपके तब उस सिनेरियो में स्कॉलरशिप्स जो थी बहुत हाई थी एंड ऑफर लेटर में बहुत सारे यूनिवर्सिटीज़ ने फ्री कर दिया था एंड उसके बाद ट्यूशन फीस तक की रिडक्शन कर दी थी। तो इन सब के बाद भी बहुत कम केसेस देखने को मिले हैं। जिन्होंने जाना है वो ऑब्वियसली इन सब चीज़ों से मैटर नहीं करते, बट जिन्होंने नहीं जाना अपनी माइंड प्रिपरेशन में ही इतना टाइम हो जाता है कि वो अपने हाथ से एक गुड जो चांस होता है वो एज ऑलवेज खोकर बैठ जाते हैं। बट अभी जैसे मई इंटेक आने वाला है, 10 से 12 यूनिवर्सिटीज़ ने मई इंटेक ओपन कर दिया है। यहाँ पे बिग अपडेट ये है कि पहले ही लिमिटेड यूनिवर्सिटीज़ ने अपना ये मई इंटेक ओपन किया है और उस पर भी रिस्ट्रिक्शंस क्या लगाई हैं उन बच्चों के लिए जिन्होंने अभी प्लस टू के बाद अप्लाई करना है, या मैं कहूँ ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए। और रिस्ट्रिक्शंस ये लगाई हैं कि इनके लिए सीट्स बहुत लिमिटेड कर दी है और जो कोर्सेज थे वो भी लिमिटेड कर दी हैं। ये क्यों हो रहा है इसका जब ट्रेंड निकलेगा तब खुल के एनालाइज कर पाएंगे, बट जो एक क्लियर कट जो एजेंडा दिख रहा है वो ऑब्वियसली जो नॉर्थ इंडिया को लेकर प्रॉब्लम uk ने पहले क्रिएट की थी बिफोर लॉकडाउन, वो अभी इम्प्लाई करने लग गए हैं। और एनी how जो उनकी वैक्सीन का सिनेरियो है तब भी वो चाहते हैं थोड़ी सी रिडक्शन। तो प्लस टू वाले बच्चों के लिए जिन्होंने अप्लाई करना था, इन शॉर्ट ग्रेजुएशन वाले बच्चों के लिए, उन्होंने अपनी सीट्स एंड कोर्सेज कट कर दिए हैं, कैप लगा दिए उन्होंने, लिमिटेड कर दिए हैं। सो, अगर आपने uk के लिए अप्लाई करना है सो मैं फिर आपको एडवाइस करना चाहूँगी कि अपना टाइम जो है वो बिल्कुल वेस्ट मत कीजिए, क्योंकि पहले ही जो सीट्स हैं वो लिमिटेड हैं और जिस तरह से टाइम और हर डे बाय डे कुछ ना कुछ अपडेट आता है uk की तरफ से, uk ने रिलैक्सेशन तो क्या देनी थी, बट uk जो है वो day by day Indian, specially north Indians के बच्चे हैं जो उनके लिए रिस्ट्रिक्शंस वो क्रिएट कर रहा है। गॉड नोज वाई, वो बाद में पता चलेगा, बट फिर भी कुछ सीट्स जो होती हैं वो हमेशा अवेलेबल रहती हैं। वो अगर अच्छे बच्चे जाते हैं, अच्छे बच्चे इन the sense जिनकी प्रोफाइल बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो उनको सीट्स मिल ही जाती हैं। एंड अगर मैं बात करूं उन बच्चों के लिए कि जिनको लगता है उनको सीट्स मिल जाएगी, तो मैं आपको बता दूं कि कई बार जो पिछले इंटेक के बच्चे थे, बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जिनको डेफर करना पड़ा क्योंकि किसी न किसी रीज़न से उनको कैश लेटर नहीं मिला, तो वो भी इस इंटेक के लिए वो उन पर है क्या वो मई इंटेक के लिए या आने वाले अगले इंटेक के लिए अप्लाई करेंगे। ये सब एनालाइ जो एनालाइजेशन हम बताते हैं या सिचुएशन बताते हैं डिपेंड करता है, बट जो चांसेस अब हैं वो यही है कि ओल्ड फाइल्स ऑलरेडी लाइन में है, तो आपको मैं यही कहूँगी कि आप अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए। प्लस टू या ग्रेजुएशन की मैं अगर बात ना करूं, पोस्ट ग्रेजुएशन की मैं बात करूं, इनके लिए गुड न्यूज़ ये है कि इनके लिए जो इंस्टीट्यूशंस हैं या यूनिवर्सिटीज़ हैं उन्होंने सीट्स लिमिटेड नहीं की है, इन पे कोई कैप नहीं लगाए। In fact number of courses available हैं पोस्ट ग्रेजुएशन वाले स्टूडेंट्स के लिए। एंड जो प्लस पॉइंट यहाँ पे ये है जो ग्रेजुएशन वाले बच्चों को नहीं देखने को मिलेगा, अगर मिलेगा भी वो डिपेंड करता है यूनिवर्सिटीज़ पे, तो वो ये है कि इनके लिए स्कॉलरशिप्स भी ओपन है। अब ये डिपेंड करता है कौन सी यूनिवर्सिटीज़ की क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और वो कितनी परसेंट की या कहाँ तक वो आपको स्कॉलरशिप दे रहे हैं। एंड इनको भी मैं यही करूँगी कि do not waste your time, चाहे आप ग्रेजुएशन के हो या पोस्ट ग्रेजुएशन के हो, एज ऑलवेज सीट्स जो हैं वो फिल्ड हो ही जाती हैं। यहाँ पे वेस्ट करने के लिए एक और चीज़ बात कहूँगी, क्यों मैं इस बात को हाईलाइट कर रही हूँ, क्योंकि मैं आपको रिमाइंड करा देना चाहती हूँ कि जो इंटरव्यू प्रॉब्लम है, जब मैं उसको प्रॉब्लम कहूँ या शॉर्ट श्योर डिसीजन कहूँ, जो भी आप लगा लीजिए, वो ये है कि यूके जो है तीन से चार बार इंटरव्यू ले रहा है। बहुत ही लकीएस्ट केस या रेयर केसेस ऐसे हैं जिनका वन टेक में जो है इंटरव्यू ख़त्म हो रहा है, वो क्लियर भी हो रहा है, सक्सेसफुली उनको वीज़ा भी मिल रहा है। सक्सेसफुली इसलिए कह रही हूँ कि फर्स्ट राउंड में ही उनको डिसीजन मिल रहा है कि इधर उनको मिल रहा है वीज़ा या वो रिजेक्ट हो रही हैं। बट जो बाकी बच्चों के लिए जो भी हमें फीडबैक मिलता है तो मोस्ट ऑफ द केसेस ऐसे ही हैं कि तीन से चार जो बार है इंटरव्यू हो रहा है। एंड अगर आप मई इंटेक के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो अभी से अप्लाई करना, क्योंकि अगर आपको लगता है कि आप मई इंटेक से एक मंथ पहले आप अप्लाई करोगे और आपका कैश लेटर आ जाएगा, इट्स बिट हार्ड केस, क्योंकि अगर आपकी तीन से चार बार इंटरव्यू आ गया तो आपको ही डिफ़िकल्टीज फेस करनी पड़ेगी। इनफैक्ट ये भी हो सकता है कि आपका जो इंटेक है वो छूट जाए, कि आपको ऑफर लेटर तो मिल गया, आपकी फॉर्मेलिटीज़ हो रही हैं, बट आपका कैश लेटर नहीं आ रहा और इंटरव्यू नहीं क्लियर हो रहा। ये तो थी updates regarding to plus two graduation और पोस्ट ग्रेजुएशन को लेकर। और इसके अलावा यूके की अगर मैं करंट सिनेरियो की बात करूं, अभी भी बच्चों के अंदर बहुत सारी जो इन्फॉर्मेशन आती हैं कि कंफ्यूजन कह लीजिए कि उनको इंटरव्यू को लेकर बहुत प्रॉब्लम होती है। तो यहाँ पे मैं आपको कहना चाहूँगी, मंजिल जो है अपने हर बच्चे को, हर जो स्टूडेंट को सिर्फ उनकी प्रोफाइल तक ही नहीं, सिर्फ आइल्स की प्रेपरेशन तक ही नहीं, इनफैक्ट उनकी यूके के लिए भी उनको सॉरी इंटरव्यू के लिए भी उनको प्रिपेयर करते हैं। तो अगर आपने इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर करना है तो आप नीचे दिए गए नंबर पे हमारे स्टाफ के साथ कंसल्ट कर सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम्स उनको बता भी सकते हैं और ईजिली सारे इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर भी या फिर तैयारी भी कर सकते हैं। Thank you guys.